नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम बहुत सारे नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स देखेंगे, जिससे आप ढेर सारे पैसे की और टाइम की बचत कर पाओगे और आपका घर भी ऑर्गेनाइज होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारी पहली टिप है इस तरीके के ट्रैवलिंग बैग के लिए। कभी कभार यूज़ होने वाली बैग रखे रखे धूल मिट्टी लग जाती है, ख़राब होने के बाद धोना पड़े तो बहुत ज़्यादा ये काम भी बढ़ाता है, साथ ही में बैग भी ख़राब हो सकती है। इसके लिए अलग से आप कवर खरीदने का सोच रहे हो तो बिल्कुल भी ये करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने लिया है पुराना गाउन, यहाँ पे आप पुराना पेटीकोट ले सकते हो या फिर कोई भी प्लाजो जो बड़ा हो पुराना वो ले सकते हो। यहाँ पे मैंने गाउन को इस तरीके से पलट दिया है। इसके बाद इसकी दोनों स्लीव्स को पकड़ के यहाँ पे हमें गांठ लगानी है। अगर गाउन साइज़ में लंबा है तो आप इसको जो कपड़ा है ना वो ज़्यादा लेके गांठ लगा लीजिए, जिससे कि इसकी लंबाई बैक की लंबाई से बिल्कुल मैच हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ मैंने जैसे ही गांठ लगाई, हम कपड़े को करेंगे सीधा और इस तरीके से इसे डालेंगे। तो आप देख सकते हो बैग जो है ना वो परफेक्ट यहाँ पे इसका कवर हमने तैयार कर लिया है, ढक जाती है आराम से, बिना काटे बिना सिलाई लगाए। यहाँ पे आप बहुत ही आराम से एक पुराने गाउन की मदद से, पुरानी पेटीकोट की मदद से इस तरीके से बैग को कवर चढ़ा सकते हो। ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे ना आपका पुराना जो कपड़ा है वो भी रियूज हो जाएगा, घर भी ऑर्गेनाइज हो जाएगा, साथ ही में आपकी बैग खराब नहीं होगी। और ट्रिक पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। देख सकते हो बहुत ही अच्छे से हमने इसको कवर चढ़ा दिया है, जो कि बिल्कुल ऊंचाई में भी बहुत अच्छे से आया और यहाँ पे फिटिंग भी इसकी बहुत अच्छी आई है। ट्राई करके देखिए, बहुत ही कमाल की ट्रिक है और पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। जो हमारी इस तरीके की हेवी डिज़ाइनर साड़ियाँ जो होती है ना, आप देखना इसमें जो सेफ्टी पिन हम लगाते हैं वो कितनी बड़ी लो छोटी लो, ये मुड़ जाती है, ख़राब हो जाती है और बिल्कुल भी इसमें वो आती नहीं है। बड़े साइज़ की भी कभी कभार ये जो सेफ्टी पिन होती है ना इसमें मुड़ जाती है, ख़राब होती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यूज़ करना है साबुन का। कितनी भी छोटी साइज़ की सेफ्टी पिन हो, कितना भी मोटा कपड़ा हो, बहुत ही आराम से हम इसको डाल सकते हैं कपड़े के अंदर। साबुन में इस तरीके से जो सेफ्टी पिन है वो लगाने के कारण क्या होता है ना, इसमें एक साबुन की लेयर चढ़ जाती है, जिससे कि बहुत ही आराम से कितने भी मोटे कपड़े के ऊपर हम ये सेफ्टी पिन को लगा सकते हो। देख सकते हो बहुत ही अच्छे से मैंने इसको लगा लिया है। आ, मैं यहाँ पे छोटी सेफ्टी पिन को ना जीन्स में भी लगा के आपको दिखाती हूँ। इस वाली ट्रिक से ना बहुत ही आराम से कितने भी मोटे कपड़े में आप इसे डाल सकते हो। इमरजेंसी में कहीं बाहर जाना है तो आपको ये ट्रिक बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गाँव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कॉमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है कपूर को लेके। हम सभी के घर में कपूर होता है, पर इसका ऐसा यूज़ आप एक बार करके देखिए, आपको बहुत सारे झंझट रोज के ख़त्म हो जाएंगे। तो बस यहाँ पे हमें क्या करना है, कपूर लेना है और कॉटन लेना है। कॉटन के अंदर आप छोटी सी कपूर की एक टिक्की डाल दीजिए और इस तरीके से इसे हमें गोला बनाना है। इसको इस तरीके से आप घुमा लीजिए, जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाता है। और अगर आप घर में बैड स्मेल की वजह से परेशान हो टॉयलेट बाथरूम में आप बैड स्मेल की वजह से रूम फ्रेशनर लगाते हो, जिसमें कि बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है और वो तुरंत ही ख़त्म हो जाता है। तो इसके लिए आपको आज से पैसे खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस तरीके से अगर आप जो कॉटन के गोले में कपूर रखते हो तो ये जो कॉटन है ना, बहुत ही आराम से कपूर को धीरे धीरे करके उसकी जो स्मेल छोड़ने के लिए मदद करता है और साथ ही में बहुत दिनों तक चलता है। बस आपको इसे टॉयलेट बाथरूम में रखना है, जिससे कि आप देखोगे आपके ढेर सारे पैसे की बचत होगी और बहुत ही अच्छे से इससे खुशबू आती रहेगी। बहुत दिनों तक ये चलता है। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट ट्रिप है ट्रैवलिंग के लिए। कई बार आपने देखा होगा ट्रैवलिंग में हाथ धोने की बहुत दिक्कत आ जाती है। बड़ा सा साबुन लेके जाओ तो गीला होने के बाद इसे सुखाने में दिक्कत आती, कहाँ रखे दिक्कत होती है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है ना, इस तरीके से साबुन को कट करना है पिलर की मदद से या चाकू की मदद से छोटे छोटे टुकड़े करने हैं। किसी भी पॉलीथीन में या फिर डिब्बे में आप भर के इसे ट्रैवलिंग में लेके जा सकते हो पर्स में, जिससे कि छोटा टुकड़ा निकाल के आप इसे हाथ धोने के लिए यूज़ कर सकते हो। और इसका और एक यूज़ है जिससे आप बहुत सारे पैसे की बचत भी कर पाओगे। तो वो क्या है, तो आगे हम ज़रूर देखेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये छोटे छोटे टुकड़े के कैसे यूज़ करना है चलिए देखते हैं। तो मार्केट में जैसे पेपर सोप मिलता है ना, वैसा ही इसका यूज़ है, पर पेपर सोप कभी कभार मिलता नहीं है, अलग से पैसे खर्च करने से अच्छा है। साबुन के जो बचे हुए टुकड़े होते हैं ना, उसका आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसका छोटा सा टुकड़ा लेके गीले हाथ किए हैं, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से झाग बन रहा है और हमारे हाथ भी क्लीन हो जाएंगे। तो अब देखिए जो हमने साबुन के टुकड़े किए ना, आप इसे टिश्यू पेपर में लपेट के अपने कबर्ड में, अलमीरा में या फिर बेड में रख दीजिए, जिससे ना कभी कभार खोलने के बाद बहुत ही गंदी स्मेल आने लगती है। तो उसको रिमूव करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो, या फिर कोई ऐसी जगह है घर में जो ज़्यादा यूज़ नहीं होती, बंद रहती है, तो वहाँ पर भी आप इस तरीके से टिश्यू पेपर को रख दीजिए। आप देखोगे बहुत अच्छी खुशबू आएगी, बैड स्मेल रिमूव हो जाएगी। यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है गेहूं के लिए। जब भी हम गेहूं, ज्वारी, बाजरी ऐसे रखते स्टोर करके, तो देखना उसमें कीड़े पड़ जाते, जाली लगती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यूज़ करना है तेज पत्ते का, जो कि बहुत ही नेचुरल तरीका है इन लो सारी चीज़ों को स्टोर करके रखने का। इसमें हमें तेज पत्ता डाल के रखना है, आप देखोगे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, कीड़े नहीं लगेंगे। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है, इस तरीके की जो भी लिक्विड होते हैं मच्छर मारने के, इसकी स्मेल बहुत लोगों को पसंद नहीं होती है, पर मच्छर मारने के लिए इसे लगाना ज़रूरी भी होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, इसकी अच्छी खुशबू आए इसके लिए थोड़ा सा कपूर लेना है। चाहो तो आप कपूर का पाउडर बना के अंदर डाल भी सकते हो। मैंने कपूर की टिक्की को इस तरीके से रख दिया है। चाहो आप फिनाइल की गोली हो या कपूर इस तरीके से रख दीजिए, जिससे कि इसमें से जो भी स्मेल आएगी ना वो बहुत अच्छी खुशबू में कन्वर्ट हो जाएगी और आप देखोगे आपका घर भी महकने लगेगा और मच्छर भी गायब हो जाएंगे। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है इस तरीके के छन्नी के लिए। ये छन्नी बहुत महंगी होती है और तुरंत ही ख़राब हो जाती है, क्योंकि इसे हम गलत तरीके से यूज़ करते हैं। देखिए इस तरीके से अगर आप पकड़ते हो इसे छानते वक्त, तो ये जो उंगलियां हैं ना वो जाली को ऊपर की तरफ प्रेस करती है और ये जल्दी टूट जाती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इस तरीके से इसे पकड़ना है, जिससे कि उंगलियां नीचे की तरफ नहीं रखनी है, जिससे आप देखोगे आपकी जो छन्नी है वो बहुत दिनों तक चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी।
और क्योंकि ये महंगी भी होती है तो पैसों का बचत भी आप कर पाओगे। बस आपको इसकी जो यूज़ करने की टेक्निक है ना वो चेंज करनी है, बहुत ही आसानी से हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है कुकर के लिए। जब भी हम कुकर लगाते हैं, कई बार कितना भी महंगा कुकर लो, आप देखना सीटी में से पानी निकलता है या फिर सीटी नहीं होती, हम सोचते कि कुकर ख़राब हो गया, चलो चेंज करते हैं, इसमें हमारे पैसे भी बर्बाद हो जाते हैं, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुकर अगर ऐसी कोई दिक्कत आती तो आप घर पर ठीक कर सकते हो या फिर आपका कुकर ख़राब होने से पहले ही आप इसे ठीक कर सकते हो, जिससे कि बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे हमें लेना है सुई और धागा और इस तरीके से जो ढक्कन होता है ना उसके नीचे का जो हिस्सा होता है, यहाँ पे कुछ छेद होते हैं, उसमें से आपको धागा और सुई इस तरीके से निकालनी है, जिससे ना इसमें कुछ फंसा हुआ होता है, जो भी दाल चावल जो सूखने के बाद इसमें बिल्कुल चिपक जाता है, अटक जाता है। तो ये ब्लॉक जो होते हैं ना छेद, इसकी वजह से हमारी कुकर की सीटी नहीं होती है या फिर उसमें से पानी निकलने लगता है। तो बस आपको क्या करना है, इस तरीके से धागे की मदद से इसको अच्छे से क्लीन करना है बीच बीच में कभी कभार। तो आप देखोगे कभी भी कुकर आपका ख़राब नहीं होगा या प्रॉब्लम नहीं होंगी। और कभी कभार आपने देखा होगा, सुना होगा, एक्सीडेंट होते कुकर की सीटी अचानक से ऊपर उड़ जाती, फट जाती है। उसका रीज़न ये भी है क्योंकि ये ब्लॉक होता है, हवा निकल नहीं पाती, अचानक से हवा निकलती है और वो पूरा एक्सीडेंट हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाती है। और अगर परिवार को इन सब चीज़ों से बचाना है और हमें भी खुद को बचाव करना है तो ये ज़रूर कीजिए बीच बीच में, आपको बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा होगा और कभी भी आपके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कुकर भी अच्छा चलेगा, नया खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, गैस स्टोव ख़राब नहीं होगा, क्योंकि कभी कभार जो गैस स्टोव खराब हो जाता है ना, हमारा काम बढ़ जाता है पूरा, तो वो भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और क्या होता है ना, कई लोगों का कुकर की एक और प्रॉब्लम होती है कि उनके कुकर में से हवा बाहर निकलती है ढक्कन के साइड में से, क्योंकि एक गलत आदत की वजह से हमारा जो कुकर है ना वो ख़राब हो जाता है। बहुत लोगों को एक आदत होती है कि जो कुकर में हम चीज़ डालते हैं उसे अच्छे से वो इस तरीके से मिक्स करते हैं और ये जो चम्मच होता है ना वो कुकर के किनारे पे हम पटक देते हैं, जिससे कि वो जो कुकर का हिस्सा होता है ना वो दब जाता है हल्का सा और उसमें से हवा लीक होने लगती है। तो ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। और हाँ, आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you.